तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने गेहूँ का बहुत मोटा वाला जो आटा होता है ना, जिससे भाखरी बनती है, आधे कप से ज़्यादा मैंने वो लिया हुआ है। तो हम आज बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता मसालेदार नाश्ता बना रहे हैं। तो अब इसके बाद जो normal aata होता है, जिसमें हम लोग रोज़ रोटी बनाते हैं, वो वाला दो कप हम ले लेंगे। तो रेशियो यही है, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा मोटा वाला गेहूं का आटा लीजिए और दो कप जो है वो normal aata जिससे हम लोग रोज़ रोटी बनाते हैं। तो देखिए हमने ले लिया है एक बाउल में। तो अब इसके बाद हम ना इसमें kasuri methi डालेंगे। तो एक बड़ा चम्मच जो है वो kasuri methi का डाल दीजिए और हम इसमें एक टीस्पून जो है वो azwain लेंगे, हथेली पे ऐसे रगड़ते हुए उसे डाल देंगे। अब आधी चम्मच जो है हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, one tea spoon, one tea spoon जो है वो धनिया पाउडर डाल रहे हैं, वन tea spoon जो है वो लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। अगर तीखा कम खाना चाहते हैं तो कम कर दीजिए। हाफ़ tea spoon चाट मसाला और दो चम्मच जो है टू tea spoon मैं इसमें घी डाल रही हूँ और टू tea spoon डाल दीजिए। उसके बाद मैं ना इसमें तेल का भी मोयन दूंगी, तो चार चम्मच जो है फोर tea spoon हम इसमें तेल डालेंगे। तो दोनों उसका घी और तेल दोनों का मोयन देंगे ना तो बहुत ही करारे और क्रिस्पी बनते हैं ये। तो बहुत बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है ये नाश्ता। इसमें सारे मसाले भी होते हैं और फिर मोयन हमने अच्छे से दिया होता है और थोड़ा मोटा आटा मिलाया तो बहुत करारे और क्रिस्पी बनते हैं। अब हमने इसमें ना नमक मिला दिया है, तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार मिला दीजिए। अब अपने हाथों की सहायता से इसको बहुत ज़्यादा अच्छे से आ, मतलब बिल्कुल क्रम्बल फॉर्म में आने तक इसको मिलाते रहिए इसको अपने हाथों से। तो बिल्कुल अच्छे से ये सारा मोयन जो है ना हमारे सारे आटों में लग जाना चाहिए। तो अच्छे से ये काम करना है जिससे सारा मोयन अच्छे से लग जाए। तो देखिए अभी कितना अच्छा हमारा आटा हो गया है और मुट्ठी भी बन रही है, मतलब आटा बहुत अच्छा हमारा उसमें मोयन हमने डाला है। तो बस जिस कटोरी से हमने माप लिया था आटे का, उसी कटोरी को एक कटोरी भर के मैंने पानी लिया है। थोड़ा-थोड़ा पानी जो है मुझे इस पर डालना है क्योंकि इसका जो आटा है वो बिल्कुल ही कड़क तैयार होगा। मतलब रोटी पूड़ी वाला जो आटा रहता है ना, उससे भी ज़्यादा हमें टाइट इसका डो तैयार करना है। तो पानी थोड़ा-थोड़ा डालिएगा, लास्ट में पता चलेगा कि उस एक कटोरी से हमने इसमें कितना पानी डाला है। तो बस इस तरीके से बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक अच्छा सा आटा तैयार कर लीजिए। तो देखिए हमारा बिल्कुल टाइट डो जो है वो बन के तैयार हो गया और इसमें जो मैंने पूरा पानी लिया था एक कटोरी, वो पूरा पानी इस पे लग गया है। ऊपर से मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो अब हम इसे ना दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अच्छा, यहाँ पे मेरे से एक गड़बड़ ये हुई कि जब हम इस पे मसाले मिला रहे थे ना, तो मैंने उस पर वाइट तिल नहीं मिलाई थी। वाइट तिल का स्वाद इसमें बहुत अच्छा आता है। तो मैं क्या करती हूँ, अभी डाल देती हूँ इसको और उसको अच्छे से आ, मिक्स कर देंगे हम। तो यहाँ पे टू टीस्पून जो है ना वो वाइट तिल डालना है। तो देखिए मैं ऊपर से डाल रही हूँ, आप पहले डाल लीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इस तरीके से डालें, थोड़ा सा और डालेंगे इसमें। तो अभी थोड़ा वाइट तिल जो है वो हम और डाल लेते हैं और इसको दो तीन मिनट के लिए एकदम स्मूथ कर देना है हमें आटे को। तो जो हमारा नाश्ता है वो बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। नहीं तो अभी जब आप रोटी बनाएंगे तो बिल्कुल क्रैक क्रैक सी इसकी बनेगी। तो इसको मसलना जो है वो बहुत ज़रूरी स्टेप है। तो अच्छे से इसको नीट कर लीजिए और बिल्कुल अच्छा सा आटा हमारा तैयार हो जाएगा। तो देखिए आटा बिल्कुल रेडी है। तो अब इसमें से हम थोड़ा पोर्शन लेके और इसकी एक रोटी बड़ी सी बना के तैयार करेंगे। तो रोटी बनाइए। रोटी हमें उतनी पतली बनानी है जितनी नॉर्मल रोटी हम रोज़ बनाते हैं। मतलब हमें इसे पतला ही रखना है, मोटा नहीं रखना है। तो देखिए इस तरीके से इसे रोल कर देना है और उसके बाद हम इसको अच्छा पतला सा बेल लेंगे। उस तरीके से को बेल लीजिए और हमें बिल्कुल पतली रोटी बनानी है इसकी। तो इसको बेल के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने, हम इसको बहुत अच्छे से बेल लिया है और ये देखिए हमारी पतली सी इसकी रोटी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम इसके जो कॉर्नर्स हैं ना वो काट लेंगे चारों तरफ से और हम इसे स्क्वायर बना देंगे कुछ इस तरीके से। तो कॉर्नर्स इसके काट लीजिए। तो बस अब इसको बीच में से हम और इसको आधा करेंगे। तो आधा इसको और काट लीजिए, ये देखिए ऐसे। अब इसको करने के बाद ना एक फोर्क लेना है हमें और उसके बाद इसमें छेद करना है। तो हम इसको इस तरीके से दोनों साइड में हम इसको अच्छे से इसमें होल कर देंगे। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से मैंने कर दिया है। अब बस इनके हमको ना पतली पतली सी स्ट्रिप काटनी है। तो आप मतलब आप शेप जो है ना वो आप अपनी मर्ज़ी से दे सकते हैं। स्वाद तो वही रहेगा, शेप आपकी मर्ज़ी रहेगी, आप कैसे कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इतनी पतली काटी है, आप थोड़ी चौड़ी भी काट सकते हैं या आप इससे भी पतला कर सकते हैं। तो अब इसको हम एक साइड में एक प्लेट में निकाल लेते हैं और हम इसी तरीके से जो बचा हुआ आटा है उससे हम और रोटी बना के और इस तरीके की स्ट्रिप जो है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लोई ले ली है दूसरी और इसको भी अब हम बेल लेते हैं। तो ये देखिए मैंने बेल लिया है और अब इसके बाद हम इसको चौरस जो है चौकोर काट लेंगे और उसके बाद बीच में से काट लेंगे। फिर इसमें हम होल कर देंगे, बीच में छेद कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से कर दीजिए और बीच में से मैंने काट के और इसकी पतली पतली पट्टियाँ निकाल ली हैं। तो इसको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो एक पैन में मैंने यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तो तेल हमारा गरम हो चुका है तो उसमें स्ट्रिप्स डालेंगे, जितनी पैन में आ जाए उतनी ही डालनी है। और मतलब ज़्यादा डालेंगे ना तो वो आपस में थोड़ी चिपकने का वो रहता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके करिए जिससे सारी की सारी बहुत अच्छे से सिक पाएँ। तो जितनी आती हूँ उतनी ही डालिए। तो बस डाल दिया है। अब इसको जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा हाई करेंगे तो जल्दी से ये पक जाएंगी, लाल लाल हो जाएंगी और उतनी क्रिस्पी नहीं होंगी। और लो फ्लेम पे भी हमें नहीं करना है इसको, तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे करके हमें इसे पकाना है जब तक इसका अच्छा सा कलर ना आ जाए। तो देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, ये देखिए अब ये पक चुकी है पूरी तरीके से। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और हम अपना जो दूसरा बैच है ना वो डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम दूसरा बैच भी डाल लेंगे। सेम वही प्रोसीजर है, ज़्यादा नहीं डालना है कि वो आपस में चिपक जाएं और पक भी ना पाएँ। तो बस थोड़ी डाल के अच्छे से इसे हिला दीजिए और जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता हमें इसे तब तक पलटते अलटते पकाना है। तो देखिए अब इसका अच्छा सा कलर आ चुका है, ये देखिए। तो अब हम इसको भी निकाल लेते हैं। तो इसको हम पैन में से निकाल लेंगे, सारा जो तेल है वो नीचे जाने देंगे और हम इसको निकाल चुके हैं इस पर। तो देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी दिख रही हैं, बहुत ज़्यादा करारी क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा मसालेदार हैं ये। तो देखिए कितनी अच्छे से ये टूट रही हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो देखिए आप लोग मुझे बताया ज़रूर कीजिए कि आप लोगों को रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। अगर आप लोगों को रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं ना तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।